हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको पता है कि SMALL BUSINESS को बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं और इन प्रॉब्लम से उनको बचाने के लिए, उनको सिक्योर रखने के लिए गवर्नमेंट of इंडिया काफ़ी सारे ऐसे इंसेंटिव्स हैं जो SMALL BUSINESS को प्रोवाइड किए जाते हैं। अगर आपको भी इसके बारे में अधिक से अधिक जानकारी चाहिए तो निश्चित ही आपको ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना चाहिए, क्योंकि आज हम लोग उन इंसेंटिव्स के बारे में डिस्कस करेंगे जो government of India SMALL BUSINESS को सेफ एंड सिक्योर रखने के लिए प्रोवाइड करती है। तो सबसे पहला जो इंसेंटिव है उसका नाम है land. Every state offers developed plots for setting up of industries. The terms and conditions may vary. Some states don't charge rent in the initial year, while some allow payment in installments. तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है LAND प्रोवाइड करना। हर स्टेट अपने अपने लेवल पे टर्म्स एंड कंडीशंस पे SMALL BUSINESS को एस्टेब्लिश करने के लिए, उसको फंक्शन करने के लिए LAND प्रोवाइड करती है। कुछ स्टेट्स कुछ सालों तक बिल्कुल भी रेंट फ्री रखते हैं और कुछ स्टेट्स LAND को आप इजी इंस्टॉलमेंट्स में भी परचेज कर सकते हैं। Second incentive is power. Power is supplied at the concessional rates of 50% while some state exempt such units from the payment in the initial year. Power का मतलब इलेक्ट्रिसिटी। कुछ स्टेट्स SMALL BUSINESS को चलाने के लिए जो भी इलेक्ट्रिसिटी होती है उसका 50% चार्ज ही लेते हैं और कुछ स्टेट्स तो कुछ सालों तक कोई भी पावर का चार्जेस नहीं लेते हैं। Water is supplied on a no profit no loss basis with 50% concession और exemption from water charges for a period of 5 years. तो वाटर जो भी सप्लाई किया जाता है वो 50% के चार्जेस में सप्लाई किया जाता है, ना आपका प्रॉफिट हो ना आपका लॉस हो। और कुछ स्टेट्स तो 5 इयर्स तक कोई भी वाटर का चार्जेस भी नहीं लेते हैं। सेल्स टैक्स पहले होता था पर अब जीएसटी के आने के बाद से एंड कर दिया गया है, इसलिए अब सेल्स टैक्स का कोई भी इंसेंटिव्स नहीं प्रोवाइड किया जाता है। सिमिलरली OCTROI, OCTROI भी बहुत सारे स्टेट्स में अबॉलिश कर दिया गया है, इसलिए इसका भी अब इंसेंटिव्स के रूप में यूज नहीं किया जाता है। Next is raw material. Units located in backward areas get preferential treatment in matter of allotment of scarce raw material like cement, iron and steel etcetera. तो जो भी यूनिट्स आपकी बैकवर्ड एरियाज में या स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में सेटअप हैं उनको हमेशा प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट यानी बेनिफिशियल ट्रीटमेंट दिया जाता है। जब भी रॉ मटेरियल्स जो बहुत ही कम हैं उनको अलॉट किया जाएगा तो वो हमेशा पहले इन बैकवर्ड एरियाज में एस्टेब्लिश्ड जो इंटरप्राइजेज हैं उनको प्रोवाइड किया जाएगा। Finance, subsidy of 10 to 15% is given for building capital assets. Loans are also offered at a concessional rates. तो SMALL BUSINESS को प्रमोट करने के लिए, कैपिटल असेट्स को परचेज करने के लिए सब्सिडी दी जाती है 10 से 15% की।
और अगर आप लोन लेते हैं तो उसमें भी आपको कम से कम रेट में लोन प्रोवाइड किया जाएगा और कंसेशनल रेट्स में आपको लोन का पेमेंट करना पड़ेगा। Industrial estates, some states encourage setting up of industrial estates in backward areas. कुछ स्टेट्स स्मॉल इंडस्ट्रीज को प्रमोट करने के लिए बैकवर्ड एरियाज में इंडस्ट्रियल स्टेट्स बनाते हैं। अगर आप यहाँ पर इंडस्ट्रीज ओपन करते हैं तो आपको बहुत ही सारी बेनिफिट्स मिलते हैं जो हमने अभी ऊपर डिस्कस किए हुए हैं। हर स्टेट्स अपने अपने जो बैकवर्ड एरियाज हैं उनको प्रमोट करने के लिए ये स्टेट्स डेवलप करते हैं। Last is tax holiday. Exemption from paying taxes for 5 to 10 years is given to industries established in backward, hilly and tribal areas. यानी अगर आप किसी भी बैकवर्ड एरिया में, हिली एरिया में या ट्राइबल एरिया में अगर आप अपना बिजनेस एस्टेब्लिश करते हैं तो आपको कुछ सालों तक, जैसे कि 5 इयर्स या 10 इयर्स तक कोई भी टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा और इसी को हम लोग टैक्स हॉलीडे बोलते हैं। तो ये हैं आपके वो कंसेशंस जो हर गवर्नमेंट या हर स्टेट गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है टू द स्मॉल बिजनेस अगर आप बैकवर्ड एरिया में कोई भी बिजनेस एस्टेब्लिश करते हैं तो। तो निश्चित ही अगर आप एक अच्छे एंटरप्रेन्योर हैं तो निश्चित ही आपको ये सारे इंसेंटिव्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। हमारा चैनल MISSION COMMERCE जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ-साथ में बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आप हमारे ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे भी देख सकें। तब तक के लिए थैंक यू।